class 10th के जो सामाजिक विज्ञान है, हम उनके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न इस video में जानने वाले हैं, जो बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन रहेंगे आपके। पहला प्रश्न ये बनेगा हमारा, मृदा अपरदन। अपरदन का अर्थ रहेगा बहना, बहना यानी कि कटाव होना। तो मृदा का भूमि की सतह को कट जाना या बह जाना, वही हमारे मृदा अपरदन कहलाता है। तो देख, इसी प्रकार से आपकी परिभाषा बनेगी कि मिट्टी के कटाव और जो बहाव की प्रक्रिया को क्या कहेंगे, मृदा अपरदन कहते हैं। तो ये थे हमारे मृदा अपरदन का पहला क्वेश्चन। अब आगे हम बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन ये रहेगा हमारा एजेंडा। एजेंडा 21 क्या है? तो यह एक घोषणा थी जो उन्नीस सौ बानवे में कौन से ब्राजील के एक कौन से शहर है, ये नाम रियो डी जेनेरो, इस शहर में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण और विकास अध्यक्ष द्वारा ये बनाया गया था और फिर इसे बनाने के बाद स्वीकृति प्रदान की गई थी। अब आगे हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये हमारा तीसरा क्वेश्चन है, कौन सा, कि भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों के नाम बताइए। इससे पहले हमने जो पहला क्वेश्चन पढ़ा था वह था हमारा मृदा मृदा अपरदन से क्या तात्पर्य, ये भी वही क्वेश्चन है। यह मृदा अपरदन से आप क्या समझते हैं, मृदा अपरदन क्या है, तो भी आपको यही क्वेश्चन लिखना है। हमारा क्वेश्चन ये है अभी हाल फिलहाल कि भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों के नाम बताइए। तो जो भी भारत में पाई जाने वाली मिट्टी है उनके हमें नाम बताए बताने हैं। तो, तो जो हमारी भारत में पाई जाने वाली मिट्टी है वह है जलोढ़ मिट्टी। फिर आएगी आगे काली मिट्टी। काली मिट्टी होती है भुरभुरी सी, इसमें हम गेहूं की फसल पैदा करते हैं। फिर इसके बाद आएगी लाल मिट्टी। यहाँ थोड़ा लाल मिट्टी रेतीली होती है और इसका जो कलर है वहाँ लाल और भूरा रंग का होता है। फिर आपके आएगी लेट राइट, लेट राइड, कौन सी मिट्टी है, लेट राइड मिट्टी। इसके बाद जो पांचवी आएगी आपकी, देखिए।
पांचवी मिट्टी है वह है मरुस्थली मिट्टी और आखिरी मिट्टी बनेगी आपकी पर्वतीय मिट्टी। तो हमारे भारत में छह प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। आपको छह के छह नाम बता चुकी हूँ मैं कि कौन कौन सी मिट्टी है। तो ये सभी हमारे भारत में पाई जाती है। ज़रूर इन क्वेश्चनों को अपनी नोटबुक में नोट करिए और इन्हें कंप्लीट करिए।